नमस्कार दोस्तों, मैं हर्षवर्धन तिवारी स्वागत करता हूँ सभी का आपके अपने चैनल रेलवे ब्रॉडकास्ट में। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि रेल बजट 2022-23 में भारत में 400 नई वंदे भारत ट्रेन का ऐलान हुआ है। दोस्तों, आज के मैं आपको उसी से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट दूंगा, जिसमें दोस्तों बताया जा रहा है कि अब भागलपुर को भी वंदे भारत एक्सप्रेस मिल गई है। और दोस्तों, आज मैं आपको यही बताऊँ कि आखिर भागलपुर में वो वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन का रूट क्या होगा, वो कहाँ से गुजरेगी, स्टेशन कहाँ बनेंगे, रूट कितना लंबा होगा। दोस्तों, इसी तरह की मैं कई महत्वपूर्ण जानकारियाँ आज के में आपको दूंगा। दोस्तों, हर अहम जानकारी की वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए देखें। चलिए दोस्तों, हर खबर को विस्तार से जानते हैं। दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि आम बजट में भले ही तत्काल प्रभाव से कोई नई ट्रेन भागलपुर रेलखंड पर नहीं दी गई है, लेकिन बजट में दोस्तों घोषित वंदे भारत ट्रेन भागलपुर रेलखंड पर चलने की उम्मीद है। दोस्तों, पूर्व रेलवे के अधिकारियों का कहना है कि 400 वंदे भारत एक्सप्रेस पूरे देश में चलाने का लक्ष्य रखा गया है और इनमें से कम से कम 25 वंदे भारत एक्सप्रेस पूर्व रेलवे को मिलेंगी। दोस्तों, एक वंदे भारत एक्सप्रेस भागलपुर रेलखंड पर भी चलेगी। दोस्तों, इसके अलावा वन स्टेशन वन प्रोडक्ट ये योजना के तहत भागलपुर स्टेशन को सिल्क के लिए विकसित किया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर सिल्क कपड़ों की लोडिंग अच्छी होती है। दोस्तों, पूर्व रेलवे के अधिकारियों का कहना है कि हावड़ा से दिल्ली जाने के लिए अब भागलपुर रूट भी प्रमुख रूटों में से एक है और साथ ही पूर्व रेलवे जोन का तीसरा सबसे महत्वपूर्ण और डिवीजन में सर्वाधिक राजस्व देने वाला Bhagalpur station grade A one श्रेणी का है। दोस्तों, इस रेलखंड पर अब दोहरी लाइन भी है और विद्युतीकरण भी पूरा हो चुका है। और दोस्तों, संभव है कि एक वंदे भारत एक्सप्रेस दिल्ली को नवगछिया रूट से पूर्वोत्तर भारत को जोड़ने वाली चल सकती है। दूसरी ओर वन स्टेशन वन प्रोडक्ट योजना के तहत भागलपुर सहित मालदा रेल मंडल के कई स्टेशनों का फायदा भी हो सकता है और तो पूर्व रेलवे इसकी ब्रांडिंग करेगा। दोस्तों, भागलपुर में सिल्क की महत्ता को देखते हुए इस स्टेशन के लिए सिल्क को प्रमुख उत्पाद माना जाएगा। और दोस्तों, इसके अलावा पाकुड़ में स्टोन और भागलपुर जिले के नवगछिया में मक्का को प्रमुख उत्पाद माना जाएगा। दोस्तों, नवगछिया के मक्के की लोडिंग अच्छी होती है और ऐसे अब मक्के की लोडिंग पीर पैंती में भी बढ़ रही है, लेकिन दोस्तों पीर पैंती में मिर्च किसानों को भी इसका फ़ायदा मिल सकता है। दोस्तों, इस ऐलान पर पूर्व रेलवे के सीपीआरओ एकलव्य चक्रवर्ती ने बताया कि इस बजट से पूर्व रेलवे क्षेत्र के लोगों को काफ़ी लाभ मिलेगा। दोस्तों, वन स्टेशन वन प्रोडक्ट के तहत भागलपुर में सिल्क और पाकुड़ में स्टोन की महत्ता दी जाएगी। और सबसे खास बात है कि चार सौ वंदे भारत एक्सप्रेस चलाने की बात हुई है और दोस्तों कम से कम पच्चीस वंदे भारत ट्रेन पूर्व रेलवे को मिलने की संभावना है। दोस्तों, अब बताती है कि आखिर उस नई वंदे भारत ट्रेन की क्या खासियत रहेगी। दोस्तों, वर्तमान में वंदे भारत ट्रेन के रैक की जो डिज़ाइन की गई है उसमें आरामदायक सीटों की व्यवस्था की गई है। दोस्तों, यह सीट 180 डिग्री पर घूम भी सकती है और दोस्तों इसका फ़ायदा यह होगा कि चार लोग एक साथ यात्रा कर रहे हैं तो सीट घुमाकर आमने सामने भी बैठ सकेंगे। दोस्तों, इस ट्रेन में यात्रियों को सभी आधुनिक सुविधाएं मिलेंगी और दोस्तों ट्रेन के सोलह कोच में चौदह चेयर कार और दो एग्जीक्यूटिव क्लास चेयर कार वाले कोच लगाए जाते हैं। और दोस्तों चेयर कार कोच में अठहत्तर सीटें रहती हैं, वहीं एग्जीक्यूटिव क्लास में बावन यात्री सफ़र कर सकते हैं।
दोस्तों यही
यही थी भागलपुर रेलखंड में नई वंदे भारत चलने वाली से जुड़ी लेटेस्ट जानकारी। दोस्तों आपकी जानकारी कैसे लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके अवश्य बताइएगा और भी ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।